हाय लो मित्रों तो आज हम आपको मिलवाने वाले हैं JavaScript के महान बच्चे से। तो वो JavaScript का बच्चा कोई और नहीं मित्रों, वो है TypeScript। जी हाँ तो अगर आप पूछिएगा कि ये TypeScript इसका बच्चा कैसे हुआ, क्योंकि दोस्तों, मित्रों, जो TypeScript है उसमें JavaScript के सभी गुण हैं और उससे बहुत ज़्यादा गुण हैं। तो आइए आज इस वीडियो में हम आपको TypeScript के थोड़े बेसिक सिखा देंगे, जितना जल्दी हो सके। बस जाइएगा नहीं, यहाँ आराम से बैठ जाइए और थोड़ा ध्यान लगाइए और देखिए हम आपको कितने अच्छे से समझाएंगे कि आखिर TypeScript पहले आया क्यों भाई, क्यों पैदा किया इसको, क्या ऐसी कमी हो गई थी JavaScript के अंदर कि बाप बाप नहीं हुआ। हाँ कोई नहीं, बाप बाप होता है बट स्टिल। तो चलिए हम आ जाते हैं अपने स्क्रीन पे। मैं यहाँ पे आ गया हूँ, यहाँ पे आ गया हूँ। तो सबसे पहले मैं एक ये फ़ाइल खोल लिया हूँ प्रॉब्लम डॉट जे एस। तो आपको जो खोलने का मन है आप भी खोल सकते हैं। तो, तो मैं क्या करूँगा अब, मैं इसमें एक चलिए एक फंक्शन बनाता हूँ कॉन्स्ट सम इक्वल्स टू, बहुत सिंपल होगा। इसमें हम दो नंबर लेंगे एक्स और वाई। आपको JavaScript आनी चाहिए TypeScript सीखने से पहले। तो ये एक सिंपल सा बेसिक फंक्शन है और हम इसमें रिटर्न करेंगे, हम इसको सिंपली भी लिख सकते थे एक्स प्लस वन। काफ़ी सिंपल सा एग्जाम्पल है, किसी को भी समझ आ जाएगा। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या-क्या होगी अभी आपको धीरे-धीरे वो समझ में आएगा। तो यहाँ ये जो सम है, अ, ये सम है, तो अब हम इसको अगर चलिए एक वैल्यू बनाते हैं const sum result something like that, या। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, सम को बुलाएंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास कोई ऑटो कंप्लीशन नहीं आ रहा है, यहाँ X Y N E N E सब कुछ लिखा हुआ है। तो इसका मतलब हम यहाँ पे चलिए पहले सही दिखाते हैं, दस जोड़ दस कितना हुआ, बीस हुआ बेटा, हाँ। और हम इसको कंसोल लॉग कर देते हैं, console dot log sum result, ठीक है, ओके कूल। सो मैं इसको यहाँ पे बंद कर देता हूँ, मैं आपको इसी में दिखाऊंगा। तो यहाँ पे ऐसे करके मैं नोड चालू करता हूँ, नोड, और यहाँ पे मैं इस फाइल का नाम दूंगा प्रॉब्लम डॉट जे एस। तो यहाँ देखिए ये हमें हमारे पास बीस आ गया। तो दिक्कत ये होगी कि इस यहाँ पे ये JavaScript में ये जो डायनामिक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है ना, तो डायनामिक मतलब है कि इसमें जो टाइप कुछ नहीं है, एक्स कोई भी टाइप हो सकता है, नंबर हो सकता है, अनडिफाइंड हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पे देखिए अगर हम इसमें आ, यहाँ पे ये वन के जगह आ, क्या भेजते हैं यहाँ पे हम अगर ये भेजते हैं ए, तो भी देखिए हमें कोई एरर यहाँ नहीं दे रहा है जब तक हम इसको रन नहीं कराएंगे। तो यहाँ देखिए टेन ए आ गया, तो ये एक्सपेक्टेड चीज़ नहीं है। और यहाँ ये जो सम रिजल्ट है यहाँ पे ये भी देखिए कोई भी टाइप हो सकता है, ये पता नहीं हमें ये नंबर होगा या क्या होगा, तो ये प्रॉब्लम जो है वो है हमारे पास। तो बहुत तरीके से इसमें हम कुछ भी पास कर पा रहे हैं। ये रिज़ल्ट का जो टाइप है वो क्या रिज़ल्ट आ रहा है, तो यही सब चीज़ को सॉल्व करने के लिए माइक्रोसॉफ्ट वालों को जब दिक्कत होने लगी हाई स्केलेबल ऐप्स बनाने में, तब उन्होंने बहुत साल पहले TypeScript निकाला। वो JavaScript से बहुत नफ़रत करते थे, हकीकत ये है। तो इसीलिए बट JavaScript इतना छा गया, इतना छा गया कि उन्होंने बोला चलो यार, चलो यार, हम हार मान गए, चलो हम तुम्हारे सपोर्ट में आ जाते हैं। तो कुछ ऐसा हुआ मित्रों। तो यहाँ पे ये जो एनी टाइप है ना, आप शिफ्ट के या right click go to definition something, अगर आप वी एस कोड यूज़ कर रहे हैं तो उसमें जाइएगा। अगर आप वी एस कोड नहीं यूज़ कर रहे हैं और नोटपैड में अभी भी कोड लिख रहे हैं तो सर प्लीज़ प्लीज़ थोड़ा थोड़ा कष्ट कर लीजिए, हाँ ओके, तो यहाँ पे मैं आपको बेसिक TypeScript, ये मैं इंडेक्स डॉट टी एस में मैं जाता हूँ तो आपकी जो TypeScript की वो फाइल होगी वो डॉट टी एस से होनी चाहिए। जैसे हमारा जो जे एस होता है वो डॉट जे एस से होता है, राइट। ओके, तो चलिए अब हम बेसिक आपको टाइप दिखाते हैं। तो हम कैसे एक वेरिएबल बनाते हैं, कॉन्स्ट, यहाँ पे अगर हम वेरिएबल बना रहे हैं const let's say name equals to Shivam, okay, and यहाँ पे ब्लॉक स्कोप्ड क्या बोल रहा है भाई, लेट्स से हेलो, ओके ठीक है। तो ये यहाँ हेलो शिवम आ गया। तो अगर हम यहाँ पे लॉग करते हैं टाइप ऑफ कंसोल में, तो या हमें लॉग करने की ज़रूरत ही नहीं है। आप यहाँ पे जाके इसके उसमें जाइएगा कि ये टाइप क्या है। सो अभी ये नहीं दिखा रहा है, क्यों नहीं दिखा रहा है हेलो डायरेक्टली, ये एज अ स्ट्रिंग है। तो इसको हम और कुछ कर सकते हैं क्या, नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, अगर हमें कॉन्स्ट हेलो एक्सटेंडेड करना है तो यहाँ पे हम अगर हेलो डॉट, यहाँ पे सारा हमें आ रहा है, ये देख लीजिए, ये JavaScript में भी आएगा, hello dot to lower case, ठीक है।
यहाँ पे अगर हम इस इस चीज़ को यहाँ पे ये देखिए तो हेलो जो है अभी मैं शिफ्ट के करता हूँ, अभी भी ये आ रहा है तो मतलब एज अ स्ट्रिंग ये ले रहा है इसको। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे अगर हम नंबर डालते हैं 11 तो यहाँ देखिए to lower case does not exist on type. और यहाँ पे सिंपली हम इसको और क्या कर सकते हैं ज़्यादा डालने के लिए यहाँ स्ट्रिंग डाल देंगे। तो देखिए तो ये क्या बोलेगा, number is not assignable to type string. तो ये कुछ बेसिक टाइप्स आपको मालूम होने चाहिए, तो बेसिक टाइप्स यही होता है। सो बेसिक टाइप्स ऊपर में स्ट्रिंग, नंबर और बुलियन हम देखेंगे। तो हेलो स्ट्रिंग ये हो गया, ओके। एंड uh, यहाँ पे अब मैं कुछ और नहीं डाल सकता हूँ, मेरे को सिर्फ स्ट्रिंग ही डालना होगा, ठीक है, तब जाके इसमें ये आएगा। तो सेम चीज़ ये आ गया ऐसे, ये इसमें स्ट्रिंग आ, आ सकता है। अगर मैं इसको बुलियन करूँगा तो इसमें यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सिर्फ मैं ट्रू और फॉल्स डाल पाऊँगा। अगर मैं यहाँ पे कुछ और डालता हूँ, वन डालता हूँ, तो ये देखिए नंबर इज़ not assignable. और फिर यहाँ अगर मैं ट्रू करता हूँ तो ये ठीक है, ट्रू हो जा रहा है। तो यही सेम चीज़ अगर मैं आपको यहाँ करता हूँ, इसको चलिए हम अब लेट बना लेते हैं। अ भाई साहब, हाँ, तो लेट एक वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं हम, लेट ग्रीटिंग्स, ठीक है। तो हमें इसमें कुछ नहीं पता है, हैज़ लाइक ये बोल रहा है implicitly has type any, okay. So यहाँ पे ये क्या बोलेगा, but a better type may be inferred from usage, not sure क्या इसका मतलब होगा। तो यहाँ पे चलिए हम इस ग्रीटिंग में क्या करते हैं, greetings equals to welcome to Padhega India, ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसको अपर केस में अगर हम देखेंगे ग्रीटिंग्स डॉट, यहाँ पे हमें कुछ ऑटो कंप्लीट नहीं आ रहा है, कुछ नहीं आ रहा है, अपर केस लिख रहे हैं कुछ नहीं आ रहा है। तो अब यहाँ पे मैं आपको जादू ये दिखाऊंगा, क्योंकि ये इसका टाइप जो है वो एनी हो गया है, ठीक है। तो इसको देने के लिए हम टाइप यहाँ पे वही कॉलन डालेंगे और फिर हम इसको स्ट्रिंग लिख देंगे, ठीक है। और अब देखिए मैं जैसे यहाँ आता हूँ डॉट आ गया, to lower case to upper case, perfect. तो देखा यहाँ TypeScript का जादू मित्रों। अगर आप पहले कुछ ऐसा बहुत केसेस होते हैं, हम बाद में इसमें कुछ असाइन करना चाह रहे हैं, बट वो फिर टाइप उसका इन्फर्ड नहीं हो पाता, मतलब उसको पता नहीं चल पाता कि आखिर ये टाइप है क्या। और यहाँ पे अगर आपने पहले ये डाल दिया है और अगर आप इसको चाहिएगा कि हम नल डाल दें, नल आ गया, इंटरेस्टिंग।
नंबर डाल के देखते हैं, या तो यहाँ पे देखिए ये नंबर जो है वो not assignable to type string okay undefined भी नहीं आएगा I think undefined भी हो गया। ओके सो लेट जो है इनिशियली वो नल और अनडिफाइंड हो रहा है। What I am thinking या सो इसीलिए। बट इसमें हम अगर ट्रू डालें तो ये देखिए फिर एरर हमें इसमें स्ट्रिंग ही डालना है। ओके ठीक है। तो इस तरह से हमारा ये स्ट्रिंग वाला सिलसिला आ गया। इस तरह से हम इसमें डिक्लेयर करते हैं। यहाँ पे सेम चीज़ नंबर भी हो सकता है। तो यहाँ देखिए, यहाँ हमें सिर्फ नंबर डालना होगा। ठीक है ना, समझ गए ये। तो अब हम आगे चलते हैं। अब हम आगे चलते हैं। ये तीन चीज़ मैं बता दिया आपको, स्ट्रिंग, नंबर और बुलियन। तो अब हम इसमें आते हैं यूनियंस में। तो अब ग्रीटिंग्स बहुत तरह के हो सकते हैं। सो मैं यहाँ पे इसको कमेंट कर दे रहा हूँ और यहाँ पे हम आते हैं, अब लिखते हैं, क्या लिख सकते हैं, तो सेम हम लेट करते हैं। अब let name equals to string, या हम समझ लीजिए जेंडर डालना चाहते हैं, ठीक है, let gender colon string, okay. और फिर हमें जो दिक्कत ये होगी कि आप चाह रहे हैं कि जेंडर बस हम तीन तरीके के डाल सकते हैं, ओके। सो हमें इसमें कुछ ऑटो कंप्लीट नहीं मिल रहा है यार, मज़ा नहीं आ रहा है। तो उसके लिए हम यूनियंस यूज़ करते हैं। तो यूनियंस क्या है, हम इसमें डिफ़ॉल्ट लाइक आप इनम्स भी यूज़ कर सकते हैं। सो मैं यहाँ पे अब क्या करूँगा, यहाँ पे मैं आता हूँ और जेंडर डालता हूँ मेल, और ये डालना, पाइप का सिंबल डालना है फीमेल, और फिर हम आते हैं, आ, आ, फिर पाइप डालना है, फिर अदर, ओके। सो यहाँ पे देखिए हम कुछ भी नहीं डाल सकते हैं, हेलो नहीं लिख सकते हैं, not assignable to male female other. तो यहाँ हमें क्या करना होगा, यहाँ हमें या तो मेल डालना होगा या अदर डालना होगा या फीमेल डालना होगा। तो देखा मित्रों कि किस तरह ये कितना हैंडी आ रहा है TypeScript. और ये जो है ये रन टाइम में नहीं होगा, वो we eight engine जो इस JavaScript को रन करेगा, ये सब एरर जो आपको सिर्फ डेवलपमेंट करते वक्त ही पहले पता चलेगी। सो, ये बात का ध्यान रखिएगा आप, ये सब चीज़ें उसमें नहीं चेक होगी। अगर आप वो चले गए इसमें तो कोड आपका क्रैश कर सकता है, एरर आ सकता है। और इन्हीं सब चीज़ों को अवॉइड करने के लिए हमने ये बनाया, ओके। तो अब हम आ जाते हैं इंटरफेसेस पे, ठीक है।
सो इंटरफेस क्या है, एक तरीका है सिंपल सा। अगर हम लिखते हैं इंटरफेस और यहाँ पे ऐसे ये हम ऑब्जेक्ट का बनाते हैं इंटरफेस और कुछ नाम डाल देते हैं। हम्म, क्या नाम डालें, आ, यही सेम चीज़ को अगर हम जेंडर को करते हैं इंटरफेस में, I am not sure वो ऐसे नहीं काम करेगा। तो यहाँ पे देखिए जेंडर आ गया, या हम्म, कुछ नाम देते हैं body, maybe I am not sure if it will work और नॉट. सो यहाँ पे सेम चीज़ हम कर सकते हैं। यहाँ पे ये जेंडर आ गया और ऐसे कॉलन दे के यहाँ पे टाइप हम ये डाल देते हैं उठा के इधर से इधर, हो गया। तो इसमें दो चीज़ कर सकते हैं आप। यहाँ ये जेंडर जो है इसको नीचे उठा के मैं अब लाता हूँ, तो इसमें आप डायरेक्टली भी डाल सकते हैं किस तरह से। यहाँ पे आप लिखिएगा बॉडी और डॉट, नहीं डॉट नहीं लेगा, ये ऐसे करना है और फिर यहाँ से जेंडर आ जाएगा, ठीक है। तो हम इस जेंडर का जो भी प्रॉपर्टीज़ हैं वो अभी भी ये बिल्कुल सेम काम करेगा, यहाँ देख लीजिए, ठीक है ना। कूल कूल कूल। सो ये मोस्टली ऑब्जेक्ट के लिए यूज़ होगा। सो, चलिए हम अब एक ऑब्जेक्ट बना लेते हैं। तो ऑब्जेक्ट में कैसे यूज़ करते हैं इसको हम दिखाते हैं आपको। सो, ये बॉडी आ गया, तो बॉडी का वेट भी होगा, सो वेट होगा नंबर में। ये सी सी प्लस प्लस जैसा मत समझिएगा, इसमें इंटीजर अनसाइंड इंटीजर नहीं लेता है, तो उस बात का ख्याल रखिएगा। ओके, सो वेट हो गया हमारा। और क्या चाहिए हमें, और क्या चाहिए हमें, जल्दी बोलिए जल्दी बोलिए। हाइट डाल लेते हैं, ठीक है, तो हाइट भी नंबर होगा। सो अब हम इसको बोल देते हैं is is cool. Okay, so इसको हम बुलियन बना देते हैं, ठीक है, कूल। ओके, ये हो गया हमारा इंटरफेस। तो इस तरह से हमने जेंडर बनाया था। तो अब हम आते हैं, एक हम ऑब्जेक्ट बना लेते हैं। So let human one equals to ऐसे करके, तो हमें अगर हम इसमें कुछ ऐड करना चाहें तो ह्यूमन वन डॉट कुछ ऑटो कंप्लीट नहीं मिलेगा हमें अगर ये JavaScript में रहता, ऐसे हम कुछ कर रहे हैं तो। तो हमें इसमें सिंपली क्या करना है, यहाँ पे हमें बॉडी डाल देना है, तो ये बॉडी का इंटरफेस एक्सटेंड कर देगा। और यहाँ पे हमें सारा चीज़ अब पहले ही डालना होगा। सो तो देखिए वेट आ गया इस तरह से, वेट हो गया पचपन के जी और सारा हमें डालना है। और हाइट हो गया दस और सारा चीज़ देखिए जो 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 मिसिंग है वो आपको बताते चलेगा कि ये मिसिंग है। ओके, जेंडर और इज़ कूल। सो अब हम जेंडर डालेंगे, फीमेल, इज़ कूल, यहाँ पे नहीं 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 कूल नहीं है। ओके, तो इस तरह से ये हो गया हमारा। तो देखा आपने कि कैसे हमने ये पूरा ऑटो कंप्लीट और स्ट्रिक्टली टाइप कर दिया कि कुछ भी गलती नहीं हो सकता इसमें, ऐसे ही ऐसे डालो। तो इससे क्या होगा कि आपके जो बग्स वगैरह है वो काफ़ी हद तक रिड्यूस हो जाते हैं इससे। तो आपको ये अभी तक काफ़ी कूल लग रहा होगा कि TypeScript से क्या-क्या कर सकते हैं। तो अब सोचिए कि हमें जो ये ऑप्शनल कैसे करना है वो हम आपको समझा दे रहे हैं अब। तो ये बॉडी जो है इसमें हमें जो ये इज़ कूल है ना वो हर किसी को एक्सप्लिसिटली नहीं डालना है। तो इज़ कूल लाइक बुलियन कर देता हूँ मैं, लाइक इसमें बस क्वेश्चन लगाना है और बस यही कर देना है, ठीक है। तो अब क्या होगा अगर मैं इज़ कूल यहाँ नहीं भी डालूँ तो, तो वो एरर जो है वो नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि हमने जो ये पैरामीटर है इज़ कूल का जो प्रॉपर्टी है उसको ऑप्शनल बना दिया है। ओके, बट यहाँ पे इज़ कूल अगर हम डालेंगे तो यहाँ देखिए क्वेश्चन मार्क आ रहा है, मतलब ऑप्शनल है ये, ठीक है। डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं। कूल। सो और एक ट्रिक है इसमें, सब कुछ को अगर आपके पास ढेर सारी चीज़ें हैं, जैसे इज़ कूल के बाद हम इज़ फूल भी लिख सकते हैं, तो सब में और भी लाइक कुछ कुछ हो सकता है, इज़ फूल बुलियन। तो और बट हम क्या चाह रहे हैं ना कि ये सारा जो प्रॉपर्टी है ना, सारा जितना भी चीज़ है इसमें, हम उसको ऑप्शनल बना दे। तो एक यही आप क्लासिक रास्ता अपना सकते हैं इसमें सब में जा जा के क्वेश्चन मार्क लगाने का। तो ऐसा होता है कि हमारे पास अगर एपीआई रिक्वेस्ट आ रही हैं बैकएंड से तो वो कुछ भी पार्शियली लाइक मतलब वो कुछ दे सकती है, नहीं दे सकती है, तो कुछ भी हो सकता है उसमें, हमें वेरीफाई करने के लिए चेक लगाने पड़ते हैं। तो ऐसे कर सकते हैं हम, तो फिर हमें वो डॉट लगा के करना होगा। तो यहाँ पे देखिए अगर मैं इसको human one body human one dot यहाँ पे देखिए इस कूल को मैं अगर मॉडिफाई करने जाऊँ, इस कूल को, ओके सो हम एक इसमें और कुछ ऐसा कर देते हैं, इस फूल के अलावा हम यहाँ रखते हैं अबाउट। सो ये ऑप्शनल रहेगा और ये स्ट्रिंग होगा। ओके सो यहाँ पे डॉट अबाउट करते हैं। Why it should give error तो हम्म, इसको अगर मैं रन करूँ तो इसको रन करने के लिए आप इसको कंपाइल करके भी रन करा सकते हैं और सिंपली आप टी एस नोड का यूज़ कर सकते हैं। तो इंडेक्स डॉट टी एस में यूज़ टी एस नोड और यहाँ पे आ गया index dot T S, no error. Okay so यहाँ पे अनडिफाइंड है ये। ओके सो स्कूल अबाउट, तो इसको अगर सारे को हमें ऑप्शनल बनाना है तो सिंपल एक ट्रिक है हमारे पास, यूटिलिटी टाइप है। तो ये जो हम हैं पार्शियल, ये पार्शियल उठाएँगे और इस तरह एरो लगाएँगे और इसमें हम बॉडी डाल देंगे, ठीक है। तो अब ये सारे चीज़ें जो हुए हैं वो ऑप्शनल हो गए हैं। तो अब वेट देखिए, वेट भी ऑप्शनल है, ठीक है ना। तो मैं कुछ भी नहीं डालूँगा ना तो भी this will be fine. See, इसको हमें कॉन्स्ट कर देना है अभी के लिए। ओके सो इस तरह हमें ये ऑप्शनल और पार्शियल का हम यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब हम आते हैं फंक्शंस पे। तो हमने वो जो सम बनाया था वो सेम फंक्शन मैं उठा लेता हूँ और इसमें हम टाइप्स डालेंगे। तो यहाँ देखिए, यहाँ पहले ये एरर दे रहा है, तो हमें जो x और y है दोनों क्या लेगा, ये नंबर लेगा। तो यहाँ पे ऐसे आना है और ऐसे हमें नंबर डाल देना है, ठीक है, इस तरह से। और ये रिटर्न क्या करेगा, रिटर्न ये ऑटोमेटिकली ये जनरेट करा देगा। TypeScript बहुत स्मार्ट है मित्रों, इस बात का ध्यान रखिए। तो यहाँ पे मैं देखिए, यहाँ पे ये ऑटोमेटिकली नंबर लिख रहा है। तो अगर आपको एक्सप्लिसिटली भी डालना है तो यहाँ क्या टाइप होगा वो नंबर कर दीजिए। तो यहाँ देखिए तुरंत एरर दे दिया, type string is not assignable. तो इसको फिक्स करने के लिए हमें बस नंबर डालना है और क्या। और यहाँ पे अगर हम कुछ भी भेजें तो ये यहीं पे एरर दे देगा। तो कोड आप रन ही नहीं कराइएगा अगर आपको पहले से पता चल जा रहा है कि ये क्या देने वाला है। तो और अगर मैं इसको फिर से आर को ज़ीरो कर देता हूँ, नोप 19, लेट्स सी 19। और अगर मैं इस पे जाता हूँ और फिर मैं शिफ्ट के दबाता हूँ तो ये देखिए ये अब नंबर आ रहा है। तो यहाँ पे हमारा जो था, यहाँ पे हमें एनी मिल रहा था, मतलब हमें पता नहीं था कि क्या हो सकता है। Okay, so this is how we add TypeScript in functions, समझे? सो, अगर आपके पास इसमें आप कोई ऑब्जेक्ट ले रहे हैं तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे let's make another function const uh, say hello uh, yeah say something. Okay, so इसके अंदर हमारा ये फंक्शन होगा, एरो फंक्शन है। तो इसके अंदर भी लिटरली आप ऐसे टाइप कर सकते थे, बट टू अवॉइड that हम सीधे इसमें बॉडी वाला जो हमने इंटरफेस बनाया था वो हम यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ से अगर मैं बॉडी यहाँ पे लिखता हूँ, let's see if this will work, या सो यहाँ पे बॉडी के अंदर से हमें पैरामीटर्स मिल जाएंगे। जेंडर नहीं मिल रहा है, ओके सो इंटरफेस बनाते हैं, चलिए फिर से इंटरफेस समथिंग, और इसमें हमें जो है वो ये एक फंक्शन है। सो ओके गाइस, सो यहाँ पे आप जैसा देख सकते हैं कि हमने एक बड़ी भूल कर दी। यहाँ पे ये बॉडी का भी हमने स्मॉल रख दिया, या इसको हम आई बॉडी कर सकते हैं। तो ये कॉमन कन्वेंशन होता है इंटरफेस लिखने के लिए। तो फिर से हमें इसको आई बॉडी करना है और ये कन्फ्लिक्ट हो रहा था, सो आई बॉडी कर देते हैं हम, इंटरफेस बॉडी। ओके, तो यहाँ पे मैं अगर आई बॉडी करता हूँ, सो हमें बॉडी डॉट, यहाँ पे देखिए ये सारी चीज़ें अब हमें मिल रही हैं। तो इस तरह से हम जो है वो कर सकते हैं, और इसको हम डी स्ट्रक्चर भी कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए जेंडर या ठीक है। तो यहाँ पे हमने जो वो अबाउट लिखा था या इज़ कूल लिखा था, तो इसको हम अगर इज़ कूल करते हैं तो console dot log is cool, Okay, it's still working. I don't know what to do, <laughs> but yeah, some it should not work, but ठीक है चलो। तो ये हो गया हमारा। तो ये कैसे हम इसमें पूरा ये डिस्ट्रक्चर कर सकते हैं, तो इसमें स्कूल जो भी हमें लेना है हम वो ले सकते हैं, ठीक है ना। तो ये फंक्शन हो गया और ये रिटर्न कर देगा जेसन डॉट स्ट्रिंगीफाई और ये हमारा जो बॉडी होगा वो ले लेगा। सो मैं इसको बॉडी लिख देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम अगर से समथिंग को कॉल करने जाएंगे और ऑब्जेक्ट पास करेंगे तो यहाँ पे देखिए हमें ये ऑटोमेटिकली ये सारी चीज़ें देगा कि ये क्या-क्या ले सकता है। तो जेंडर में हमें मेल फीमेल अदर ऐसे ये बोल रहा है। तो इज़न्ट this cool guys. तो यहाँ पे देखिए आर्ग्यूमेंट तो हमें सारा ये डालना होगा, हमें वेट और हाइट जो है वो मिसिंग हो रहा है, तो वो भी हम अगर पास कर देते हैं तो ये फिक्स हो जाएगा। सो वेट टेन और हाइट। तो अगर आप कोई भी एप्लीकेशन बना रहे हैं तो इसमें ये इस तरह से आप कर सकते हैं सारा कुछ। So this is how you can do things and let me show you. यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स देख लिए हमने, फंक्शंस देख लिए और एक इनम्स हैं। तो इस तरह जो हमारा हमने ऐसे किया तो इसको हम एक इनम भी बना सकते हैं। तो let's see how can we make that. So enum के लिए हमें बस इनम लिखना है और uh, इसमें ऐसे करना है हमें। और क्या करना है हमें यहाँ पे देखिए इनम्स में let's say it's like like job type है, जॉब टाइप, ओके। सो यहाँ पे ये आ, आ गया फ्रीलांस, फिर एंटर आ, मार मार के आएगा ये कॉन्ट्रैक्ट, कॉमा डाल के लिखना है। तो चलिए हम इनके डॉक्स पे देख लेते हैं एक बार कि कैसे करना है हमें। तो यहाँ TypeScript dot J S dot O R G पे आ जाइएगा। तो यहाँ पे इनम कहाँ गया यार, रेफरेंसेस ये रहा इनम्स, मैं जूम कर देता हूँ। तो यहाँ ये देखिए कॉमा डाल डाल के ऐसे लिखा है इन्होंने, इन्होंने डायरेक्शंस का एग्जांपल्स दिया है। तो हम जॉब का देते हैं एग्जांपल, फ्रीलांस या कॉन्ट्रैक्ट, ओके। तो इसको अब यूज़ कैसे करना है, सो let's see, इनकी इनके ही डॉक्स पे हम देखते हैं। uh, यहाँ पे Okay so user response तो इसको हम इंटरपोलेट कर सकते हैं। सो, जैसे फ्रीलांस का कुछ हम वैल्यू रख सकते हैं। फ्रीलांस को लाइक let's say freelance वालों को सौ रुपया देना है और कॉन्ट्रैक्ट वालों को दो सौ रुपया देना है इस तरह से। And let's make a function const find pay और इसमें हम जो है वो पास करेंगे जॉब या कुछ भी पास कर सकते हैं, इससे मतलब नहीं है टाइप और इसमें हम डाल देंगे जॉब टाइप ओके एंड इसको हम एक फ़ंक्शन बना देते हैं और हम इसको क्या करेंगे? You will be paid ऐसा कुछ लिख देते हैं। So return you will be paid job type. I am not sure. Oh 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 type okay ठीक है। तो ये हो गया। चलिए हम अब यहाँ लिखते हैं फाइंड पे और इस पे में हम पास कराएँगे फ्रीलांस सो इसको कैसे यूज़ करना है? Let's see यहाँ क्या आ रहा है? ओके सो इसमें स्ट्रिक्टली ये हो जाएगा सी ए ओके तो यहाँ पे जॉब टाइप डॉट कॉन्ट्रैक्ट ठीक है तो ऐसे आप इसमें पास करा सकते हैं तो let's see console dot log you will be paid 200 so it's like object ही है एक तरह से बट इसमें दोनों के बीच में आपको क्या चाहिए, ये है कॉन्ट्रैक्ट फ्रीलांस फुल टाइम तो उस हिसाब से आप इसमें टाइप कहाँ एग्जैक्टली ये यूज़ होगा, यहीं पे यूज़ होगा ये। सो freelance को लाइक आप फ्रीलांस इसमें ही लिटरली रख, लिख सकते हैं। ये एक्चुअली डेटाबेसेस में यूज़ होता है, अगर जहाँ आप डिज़ाइन वगैरह कुछ करने जाते हैं। तो हमने इनम्स देख लिया और रिकॉर्ड मैं दिखा देता हूँ आपको। सो रिकॉर्ड रिकॉर्ड तो यहाँ पे आपके लिए हो सकता है कि ये यहाँ पे आप पूरा जो ये ऑब्जेक्ट है, किधर हमने ऑब्जेक्ट बनाया तो था। हाँ तो ये जो पूरा ऑब्जेक्ट है, आप इसको पूरा हम्म, एक ही सेम ये दिख दिख है आपके पास ये पैरामीटर और ये एक एक का आप नहीं लिखना चाहते हैं। So let's see how we can do that. So to do it it's pretty simple. It's pretty simple. तो यहाँ पे हम बनाते हैं एक like I don't know let's say like students हो गया। हम उसका नाम डालेंगे और उसके बारे में हम कुछ चीज़ें डाल सकते हैं। तो स्टूडेंट्स को का के पास बॉडी होगा ओके ठीक है ना? तो कॉन्स्ट स्टूडेंट्स इक्वल्स ऐसे कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें वही वो जो ये टाइप यूटिलिटी है तो ये रिकॉर्ड है तो ये पूरा लूप कर देगा। सो, यहाँ पे हमें दो चीज़ें डालनी हैं कि पहला वाला जो की है वो क्या होगा कि हम स्ट्रिंग रखते हैं और फिर दूसरा जो है होगा वो होगा I body okay I body हमने ऊपर ये बनाया है आई बॉडी भूलिएगा मत मित्रों आई बॉडी तो ये सब प्रॉपर्टीज़ हमारे विद्यार्थी बोले तो चमन प्रास वाले बच्चों के पास आ जाएगा। तो यहाँ पे अब हमें अगर कुछ नाम डालते हैं, जैसे शिवम जी के पास बड़े गधे हैं और इसमें हमें ऐसे डालना है। सो यहाँ पे ये देखिए जेंडर वेट वगैरह ये सब इसको चाहिए होगा। तो इसमें हम यहाँ जेंडर डालेंगे और यहाँ पे डालेंगे male, female, no, yes, no, oh okay तो ठीक है तो इस तरह से हम ये पूरा डाल सकते हैं। वेट टेन, यार मैं दस के जी का नहीं हूँ, हाइट और क्या डाल सकते हैं, हो गया। तो ये इसी तरह से सेम में अगर आपको दूसरा रिकॉर्ड डालना है, शिवम की शिवानी बन गई तो A comma expected, so we can have all this. Like Shivani male नहीं है यार, she is female, don't disrespect her. And Shivani का वेज दस नहीं पचास है, पचास मित्रों। हाइट में छोटी है थोड़ी, दो सेंटीमीटर की सिर्फ। <laughs> तो इस तरह से हम रिकॉर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये भी काफ़ी आपको यूज़ में आने वाला है, तो ज़रूर इसको यूज़ कीजिएगा। और नेक्स्ट हम देखते हैं, और हमारे पास नेक्स्ट क्या है। यहाँ पे हमारे पास है रीड ओनली भी है। अगर हम किसी प्रॉपर्टी को चाहते हैं कि ये जो है ये बॉडी वो सिर्फ रीड ओनली है, तो अभी हम क्या कर सकते हैं, so students dot auto complete क्यों नहीं आ रहा है? हाँ। और इसमें एक चीज़ आप कर सकते हैं, यहाँ पे स्ट्रिंग और ये नंबर दोनों लिख सकते हैं। वही हमने जो आ, क्या यूनियन बोला था आपको, तो यहाँ पे शिवानी के नेक्स्ट नंबर पे सिक्सटी नाइन है, तो सिक्सटी नाइन के पीछे के ऊपर कॉमा होगा। तो अगर ये नंबर हटा देते हैं हम तो ये नहीं आएगा। अभी भी चल रहा है, interesting interesting, very interesting. So इसको हम ऐसे करने से कुछ होगा। ओके, हमें अभी भी ऑटो कंप्लीट नहीं मिलेगा इसमें, तो कोई नहीं। ओके, मिलेगा मिलेगा ना। तो ऐसे में देखिए हमारे पास कुछ भी हो सकता है। तो इसके बाद डॉट डालेंगे तो यहाँ शिवम नहीं भी है तो कुछ भी हो ये चेक नहीं लगेगा, तो इसके लिए थोड़ा सावधान रखिएगा। तो आप सिंपली ये लगा दीजिएगा property does not exist. So ऐसे ही तो होता है। या यहाँ पे शिवम डॉट वेट जो है, शिवम बाबू ने बहुत चॉकलेट खा लिया तो अब सौ के जी को होंगे। May not be optional, okay, who cares. Anyways, तो यहाँ पे हम ये कर पा रहे हैं। तो बट हम चाहते हैं कि एक बार जो हो गया वो हो गया, वो तय है, उसके अलावा हम कुछ नहीं कर सकते हैं। तो उसके लिए सिंपली हमें क्या करना है, ये जो आई बॉडी है हम इसमें रीड ओनली लगा सकते हैं और फिर ऐसे ही ये यूटिलिटी टाइप है तो ऐसे कर देंगे। आओ आओ वाओ, बूम चिक बूम चिक, का हुआ अरे बचुआ, यहाँ तो ईरर मार दिया। तो हम बस इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है ना, ठीक है ना, समझे। हम्म ओके। सो एक बार हम इनके डॉक्स पे जाके रिकॉर्ड का देख लेते हैं। तो यहाँ देखिए कैट नेम्स आ गया। तो इस तरह से आपको यूजुअली करना चाहिए। सो ये सारे नेम्स हैं, तो हम यहाँ पे स्टूडेंट नेम्स बना सकते हैं। इन्होंने कैसे बनाया है या टाइप लेके, तो टाइप का हम अभी आपको बता रहे हैं, type student name. So type और इंटरफेस दोनों सेम सेम नहीं है, थोड़ा अलग है उसमें बात। तो टाइप में हमें इक्वल्स टू डालना पड़ता है। तो जैसे ये आ गया शिवम, और फिर हमें अब मिलेगा और शिवानी, और ये एक भैया आ गए 69 के, ठीक है। और यहाँ ये स्ट्रिंग के बजाय हम क्या डालेंगे, स्ट्रिंग और नंबर हटा के student name, cool. And if we try to do dot, and यहाँ देखिए 69 भैया, ओए होए रीड ओनली, ओए होए शिवानी जी, आए हाय। और तो यहाँ पे ये हमारा फुल प्रूफ हो गया, इस तरह से हम कर सकते हैं। तो और एक मैं आपको दिखाता हूँ कि एक एग्जांपल लास्ट ये पार्ट देख लीजिए डिस्क्रिमिनेंट यूनियंस का। बाकी सब ने हमने आपको दिखा दिया, हमने सबने नहीं नहीं हमने आपको सब कुछ दिखा दिया है। तो डिस्क्रिमिनेंट यूनियंस हैं कुछ इस तरह, मैं आपको यहाँ लेके चलता हूँ। डिस्क्रिमिनेंट यूनियंस, तो यहाँ मैं ये एग्जांपल इसको लिटरली मैं कॉपी पेस्ट कर सकता हूँ यहाँ। हम्म, और चलिए हम एक डेमो लेते हैं। तो इन्हीं का डेमो मैं उठाऊंगा, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। तो एक हमारे पास जो फाइंड एरिया करके एक फंक्शन है, फाइंड एरिया, ओके। तो ये क्या करता है, ये इसमें आप आ, कुछ भी पास करा सकते हैं। लेकिन अगर आप आ, इसमें ये स्क्वायर हो सकता है, रेक्टेंगल हो सकता है और सर्कल हो सकता है। तो अभी के लिए हम तीन चीज़ रखते हैं। तो आ, हम सिंपली ये बोलते हैं इंटरफेस आई एरिया। तो ये क्या क्या लेगा यहाँ पे, ये सिंपली ले लेगा हमारा सर्कल है तो रेडियस लेगा, ठीक है। सो रेडियस होगा, नंबर, सब कुछ नंबर ही होगा।
फिर यहाँ पे लेंथ आ जाएगा और फिर यहाँ ब्रेथ, ठीक है। बट इसमें दिक्कत ये है कि बंदा अगर यहाँ पे उसको चाहिए कि हमें पता कैसे चलेगा और उसको क्या एक्चुअली लाइक भेजना है, तो और एक चीज़ वो यहाँ करेगा, आ, इनका एग्जांपल पे फिर से चलते हैं। ओके, तो ये प्रॉप्स लेगा कि यहाँ पे देखिए सर्कल, ओके ये काइंड है। ओके, सो काइंड क्या क्या हो सकता है, काइंड हमें पास ही पास करना है, तो काइंड सर्कल, रेक्टेंगल और फिर उसके बाद हमारे पास आ गया स्क्वायर। ओके कूल। तो अब हम इस फंक्शन में डालते हैं लाइक प्रॉप्स और इसको हम कर देते हैं आई एरिया और ये रिटर्न करेगा नंबर, ठीक है। ओके, सो हमें यहाँ मिलेगा देखिए प्रॉप्स डॉट काइंड, बट दिक्कत ये है कि हमें क्या करना है, लाइक हम यहाँ पे एक स्विच केस लगा सकते हैं, स्विच केस सिंपली यहाँ की जो होगा वो होगा काइंड और इसमें हमारा जो प्रॉप्स डॉट काइंड, ठीक है। और यहाँ पे केस आ जाएगा हमारा, ये देखिए ऑटोमेटिकली ये ऑटो कंप्लीट हो रहा है। और यहाँ पे हमें क्या करना है, सर्कल का जो फॉर्मूला है एरिया का two pi, pi r square है, I am sure, या या प्रिटी सिंपल। तो मैं लिटरली इसको यहाँ कॉपी पेस्ट कर ले रहा हूँ। ओके, यहाँ ब्रेक की ज़रूरत नहीं है, हमने अगर रिटर्न डाल दिया है तो। और डिफ़ॉल्ट में हम क्या करेंगे, डिफ़ॉल्ट का हमें ज़रूरत नहीं है, S dot radius. Okay, so यहाँ हम कॉन्स्ट रेडियस निकाल सकते हैं, props dot radius, radius, let's destructure and यहाँ पे प्रॉप्स रखते हैं हम। सो, यहाँ हमें मिल जाएगा रेडियस, ठीक है। और यहाँ पे हम इसको रीनेम कर देते हैं रेडियस। फिर यहाँ हम जाते हैं सेम इसको भी रेडियस, आ काश, रेडियस इनटू रेडियस, ओके, ठीक है ये तो इसमें कोई दिक्कत नहीं। सर्कल के लिए हमने बना लिया और सेम चलिए हम अब बना लेते हैं स्क्वायर और रेक्टेंगल के लिए। तो हमें सर्कल जो है वो आ, अब ये रेक्टेंगल आ जाएगा। यहाँ पे लेंथ और ब्रेथ चाहिए हमें, और यहाँ रिटर्न करेंगे लेंथ इनटू ब्रेथ, ठीक है। जिनको नहीं समझ में आता है थोड़ा मैथ पढ़ लो यार। स्क्वायर है तो हमें लेंथ चाहिए सिर्फ, ओके। यहाँ हम करेंगे स्क्वायर, ठीक है। ए redeclare block scope variable length. Hmm. So ah, destructuring, इसमें हम वार यूज कर सकते हैं।
ये देखिए वार का क्या यूज़ केस होता है, यहाँ अभी आप लोग को लाइव पता चल गया होगा, ठीक है ना। तो ये हमारा बन गया और इसको हम अग-, अगर रन कराते हैं, ऊपर वाला मैं हटा देता हूँ, कहीं कोई कंसोल लॉग है तो यहाँ फाइंड एरिया मैं करता हूँ console dot log find area, ठीक है। तो इसमें हमें ऑब्जेक्ट डालना है। सो यहाँ पे देखिए शेप जो है, आ, इसको शेप कर देते हैं, नहीं काइंड ही रहने देते हैं अब। चलो आ, इसमें हमें काइंड डालना है। सो काइंड में देखिए ये सारा आ रहा है और रेक्टेंगल आ रहा है, तो रेक्टेंगल आ रहा है। फिर हमें रेडियस क्यों आ रहा है, ये क्यों नहीं चाहिए ना हमें। तो to fix this thing what we can do is, ये काम करेगा गाइस, काम करेगा, बट हमें यूज़र एक्सपीरियंस ऐसा नहीं देना है और ये सब कुछ वो पास नहीं करेगा, उसको नहीं करना है। अगर वो सर्कल है तो अब इसके लिए चलिए हम इंटरफेस बनाते हैं। सो इंटरफेस, एक एक इंटरफेस बनाएंगे। Interface circle, okay, I circle, I circle, okay. So इस तरह से हमारा ये यूनियन डिस्क्रिमिनेंट्स जो बोलना है बोल लीजिए। सो इसके पास क्या होगा, बस ये रेडियस लेगा एंड ये ऑप्शनल नहीं है, ठीक है। ऐसे सर्कल बना और ये हम डुप्लीकेट करके बनाते हैं इसका आई स्क्वायर। सो इसमें सिर्फ लेंथ होगा, ठीक है। फिर यहाँ पे यहाँ पे हमारा बनेगा आई रेक्टेंगल, ओके, और इसके साथ ब्रेथ भी आएगा, ठीक है। और ये जो है आई एरिया, हमें अब ये क्या करना है, very interesting, very interesting, very interesting, okay. So यहाँ पे ये इंटरफेस में करना मुश्किल है, तो इसको हम अब टाइप में बदल देते हैं। Type area equals to हम्म ठीक है। आई एरिया को अब एरिया कर देना है। Radius does not exist so यहाँ पे हमें क्या करना है, आप एक काम कर सकते हैं, इसमें सिंपली जो है एक एक करके ये डाल सकते हैं, बट मैं क्या करूँगा, इसको हटा देते हैं, सब में एरर आ गया, ठीक है। और यहाँ पे हमें क्या करना है, हम एक्सटेंड कराएंगे, इंटरफेस भी एक्सटेंड करा सकते हैं। सो इट्स प्रिटी सिंपल। तो ये सारी चीज़ें होंगी एंड ये ठीक है, काइंड बाय डिफ़ॉल्ट होगा ही होगा, उसको पास कराना है। और मैं इसमें एंड लगाऊंगा और इसको मैं आई स्क्वायर, फिर ऐसे आई रेक्टेंगल, फिर ऐसे आई सर्कल। हम्म, टाइप एरिया पे क्यों नहीं एग्जिस्ट करता है यार? आह, I think इनको ऐसे डालना है। All right guys, so turns out this is the way it should be. So let's say like we have something, these kind should be transferred like into the kind itself, so it should be in I circle, uh, something like this, and, uh, kind I square and kind, not kinds, uh, this will be rectangle. Okay, and, uh, we can put anything here if we want. And so let's make something like, hmm, what do you say, like color, maybe a string, rectangle. Okay, so all right guys, so we have fixed this issue. So let's see if we can do something. Uh, here we pass the kind, so it will take same, but if we put a square, it should, uh, only take like length. Yeah, so we will only have to put length. So let's say 100, and yeah, color, let's make it optional.
And here we go. So if we run this, we should get, ah, for a square we messed up. It should be length into length. So yeah, something like this. And here let me explain you, this is the color will be available in all these. So this, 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 okay. So color will have all it, all of it, and but I square will have length, uh, circle will have radius, and I rectangle will have breadth. So here is how TypeScript like adds measure advantages. So like if I pass anything, like I won't get like breadth. So as you can see, so it's but uh, breadth. So let's say 120, and it is giving us the error. So if we go back and change this to rect rectangle, so everything becomes fine. और अगर हम चलिए, हमारा मूड इंग्लिश पे चला गया था मित्रों, I am really really sorry. Circle अगर हम करते हैं इसको <laughs> तो हमें क्या करना होगा, हमें कुछ नहीं करना होगा, यहाँ बस ये रेडियस लेगा और कुछ नहीं लेगा, radius 100। Okay, so this is how TypeScript happens. तो बहुत सारे टाइप्स बिल्ट इन हैं सब चीज़ों में। जैसे अगर आपको कोई इवेंट लिसनर लगाना है तो उसके लिए आपको कीबोर्ड इवेंट मिल जाएगा। अगर आप कोई फंक्शन बना रहे हैं, सो ये हैंडलर है और इसके अंदर आप इवेंट डालते हैं तो ये ई लिख के मैं इसको इवेंट डाल सकता हूँ। सो यहाँ पे देखिए ढेर सारे इवेंट हैं। सो यहाँ पे मैं इसको मोर स्पेसिफिकली कीबोर्ड इवेंट डालूँगा और फिर यहाँ पे मैं ऐसे लिखूँगा तो ई डॉट देखिए मेरे पास सारा ये आ गया, stop propagation, get modifier state, stop immediate, like key, key code, none, so alt key. तो ये सारी चीज़ें आ रही हैं हमारे पास। तो यही अगर आप TypeScript यूज़ करते हैं तो आपके कोड में लेस बग्स होंगे और लेस बग्स होंगे तो यूज़र ज़्यादा यूज़ करेंगे और यूज़र ज़्यादा यूज़ करेंगे तो आपको खुशी मिलनी चाहिए। So I think that's it for this video guys. I hope आपको कुछ खुशी मिली हो सीख के TypeScript, because it is really cool. आजकल के ज़माने में बिना TypeScript के जीना मेरे को बड़ा ख़राब लगता है। तो ये रिपो मैं डाल दूंगा गिटहब पे, तो ताकि आप लोग को कुछ समझ आ सके, और ना भी आए तो कोई दिक्कत नहीं है, आ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। So I think this is it. So I will just return.
सो, जो चीज़ें हैं ये खुद इनहेरिट कर लेगा, जो खुद आप टाइप नहीं डाल रहे हैं, असाइन नहीं कर रहे हैं। अगर आप इनिशियली वो अनडिफाइंड है तो आप उसको अनडिफाइंड और दोनों कॉलन जैसे ये है तो आप इसको ऐसे अनडिफाइंड डाल सकते हैं। तो इसमें हम दोनों वैल्यू असाइन कर सकते हैं, स्ट्रिंग भी और अनडिफाइंड भी। तो I hope कि आपको मज़ा आ गया होगा TypeScript सीख के। अगर आया है तो लाइक ठोको, सब्सक्राइब ठोको, हमारा काम सपोर्ट कीजिए, Patreon या नीचे यूट्यूब वाला बटन ज्वाइन कर दीजिए। और हम जल्द ही मिलेंगे आपसे फिर अगले वीडियो में। बहुत लोग डेवलपमेंट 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 कर रहे थे, तो ठीक है ना, तो खुश रहो बच्चों, खुश रहो। तो चलो फिर मिलते हैं, बाय बाय, टाटा।